Hello student, good evening to all of you. Welcome to my YouTube channel BSc Bio Wallah. बच्चा आज हम देखेंगे मॉडर्न थियरी ऑफ evolution. क्या देखेंगे भैया? मॉडर्न थियरी ऑफ evolution के बारे में। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने डिफरेंट थियरी जैसे थियरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन का, थियरी ऑफ कैटास्ट्रोफिज्म ना, ये सब थियरियाँ और जो थियरी थी और ए बायोजेनेसिस ना, ये हमने देखा, थियरी ऑफ बायोजेनेसिस और ये सब थियरियाँ हमने स्पॉन्टेनियस जनरेशन वगैरह ये सब थियरी हम लोगों ने देख लिया था। अब हम देखेंगे मॉडर्न थियरी ऑफ evolution. इस थियरी को आपको ध्यान से, बहुत ध्यान से पढ़ना है क्योंकि यही थियरी आपको बताएगी अर्थ पे जो अर्थ बना है इस पे कैसे evolution हुआ है। ठीक है, यही थियरी सबसे इम्पोर्टेंट थियरी है क्योंकि ये थियरी पूरी पूरी आपको जानकारी देती है। इसको मॉडर्न थियरी ऑफ evolution भी कहते हैं और यही थियरी मोस्ट एक्सेप्टेड थियरी है। ये, ये थियरी है जो प्रूव करके दिखाती है कैसे लाइफ की ओरिजिन हुई है अर्थ पे। ठीक है, तो इस थियरी को पढ़ने के लिए आपको इसको दो भागों में डिवाइड करना है। एक केमिकल evolution पढ़ना है, फिर बायोलॉजिकल evolution पढ़ना है। केमिकल evolution को कीमोजेनी बोलते हैं, बायोलॉजिकल evolution को बायोजेनी बोलते हैं। देखिए, चाहे कीमोजेनी हो चाहे बायोजेनी हो, इसको ओपेरिन और हैल्डेन नामक साइंटिस्ट, मतलब थियरी ऑफ मा-, ये मॉडर्न थियरी ऑफ evolution को ओपेरिन और हैल्डेन नामक साइंटिस्ट ने दिया है। किसने? ओपेरिन एंड हैल्डेन नामक साइंटिस्ट ने दिया है। ठीक बच्चा, ओपेरिन और हैल्डेन नामक साइंटिस्ट ने इस मॉडर्न थियरी ऑफ evolution को दिया है। ठीक भैया, देखिए आपको पता होगा हमारे जो बॉडी के एवरी सेल है या एवरी पार्ट है वो केमिकल से बने हैं। केमिकल में carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus ऐसे ऐसे और सारे एलिमेंट मिलके हमारे बॉडी के प्रत्येक पार्ट को बनाए हैं। चाहे ह्यूमन बॉडी ले लीजिए, चाहे आप प्लांट की ले लीजिए, या फिर बैक्टीरिया ले लीजिए, या वायरस के लीजिए, इनकी बॉडी डिफरेंट एलिमेंट के ही बने हैं। क्योंकि आपको पता होगा बायोमॉलिक्यूल आपने अगर पढ़ा है, आपको पता है बायोमॉलिक्यूल क्या क्या है। कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन, विटामिन्स, फैट ना, ये लिपिड हो गया या फैट कहिए, विटामिन्स और या फिर मिनरल। तो इन्हीं, इन्हीं सब चीज़ों से ही हमारा बॉडी बना है। या ह्यूमन बॉडी ले लीजिए, या प्लांट की बॉडी, या फिर किसी बैक्टीरिया वायरस की बॉडी ले लीजिए। हम वायरस की ही बात कर लें, वायरस किसके बने हैं? न्यूक्लियोप्रोटीन के बने हैं।
वहाँ पे न्यूक्लियो एसिड है और प्रोटीन है, ठीक है। तो जो ये न्यूक्लियो प्रोटीन है ये भी किसी न किसी एलिमेंट से बना है। हमने आप, आपको नहीं, आपको हमने तो नहीं पढ़ाया है, लेकिन थर्ड सेमेस्टर में आप लोगों ने पढ़ा होगा न्यूक्लिक एसिड के बारे में। हमने उसको बताया किस किस एलिमेंट से कैसे शुगर कैसे कैसे बना है, क्या क्या एलिमेंट उसमें है। तो मेन एलिमेंट आपने पढ़ा होगा, जो एलिमेंट बॉडी बिल्डिंग एलिमेंट है, उनको, उनके बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा प्रीवियस क्लासेस में, ठीक है। तो हमारे बॉडी का प्रत्येक पार्ट जो है वो एलिमेंट से ही बने हैं, ठीक है। तो पहले देखते हैं कि एलिमेंट अर्थ पे कैसे आए और इन एलिमेंट से लाइफ की कैसे ओरिजिन हुई ना। देखते हैं हम लोग ये एलिमेंट अर्थ पे कैसे आए और ये एलिमेंट कैसे डिफरेंट टाइप से इतने प्लांट वे में इतने अच्छे तरीके से एसोसिएट होकर या फिर जुड़कर कैसे लाइफ की ओरिजिन किए हैं, ठीक है। केमिकल के बारे में हम लोग केमो, कीमोजेनी में देखेंगे और उस केमिकल से कैसे लाइफ की ओरिजिन हुई है उसको हम लोग बायोजेनी में देखे हैं, ठीक है। और ये मॉडर्न थियरी ऑफ evolution को ओपेरिन और हाल्डेन नामक साइंटिस्ट ने दिया था। इतना चीज़ें आपको क्लियर हो तो आगे बढ़ते हैं, बताइए बताइए। यस मैम क्लियर है तो हम आगे बढ़े, बताइए क्लियर हुआ? ओके ओके ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पहले हम लोग देखेंगे आप केमिकल evolution. क्या देखेंगे बच्चा? Chemical evolution. आप लोग ध्यान से अच्छे तरीके से देखिए, ठीक है, ताकि अगर आप एक बार लेक्चर देखते हैं दोबारा से लेक्चर देख के नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत ही ना हो आपको। ओके भैया, आराम से देखिए और अच्छे से बातों को ध्यान से पढ़िए, अपना एग्जाम में अच्छे से लिख के हंड्रेड परसेंट मार्क लाइए। ओके, तो देखिए केमिकल evolution क्या है। तो केमिकल evolution में हम लोग देखते हैं उस टाइम जब बिलियंस ऑफ ईयर एगो बड़ा सा धमाका हुआ था, बिग बैंग थियरी आपको याद है ना, उसमें अर्थ की भी ओरिजिन हुई और डिफरेंट प्लेनेट के भी ओरिजिन हुए, विभिन्न ग्रहों की ओरिजिन हुई। तो उस टाइम अर्थ की सिचुएशन क्या थी, अर्थ की सिचुएशन क्या थी, ये तो आपको हमने बताया है। तो यहाँ पे देखिए जो प्रिमिटिव अर्थ था उस time, primitive condition on earth were high temperature, क्योंकि बताया जाता है पृथ्वी पहले आग का गोला था, तो टेम्परेचर पृथ्वी का क्या था, हाई टेम्परेचर था, बहुत ही हाई टेम्परेचर था। हमने लगभग बताया था आपको ना, पाँच हज़ार से छः हज़ार डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर था पृथ्वी का, हाई टेम्परेचर था। ये भी हमने बताया था थियरी ऑफ कटा, वो उसमें बिग बैंग थियरी में हमने बताया था पृथ्वी पर चारों तरफ लावा ही लावा बिखरे थे, तो हर तरफ लावा के तूफान थे, वोल्केनिक इरप्शन थे या स्टॉर्म थे। और क्या था, लाइटनिंग, चारों तरफ ये एक डिफरेंट जो बादल है एक दूसरे से टकरा टकरा के लाइट को उत्पन्न कर रहे थे और रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर था। एटमॉस्फेयर कैसा था? रिड्यूसिंग, यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं था। तो ये अर्ली अर्थ जैसे जब अर्थ बनी उसके उस उस टाइम अर्थ की क्या सिचुएशन थी, ऐसी सिचुएशन साइंटिस्ट ने माना है और बताया है और ये सत्य भी था। उस टाइम पृथ्वी क्या थी, आग का गोला था, बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर था और चारों तरफ ज्वालामुखी विस्फोट हो रहे थे, लाइटनिंग हो रही थी, बादल आप बादल आपस में गरज के टकरा रहे थे, बारिश हो रही थी और एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन नहीं था, इसलिए रिड्यूसिंग टाइप का एटमॉस्फेयर था। कैसा एटमॉस्फेयर था? रिड्यूसिंग टाइप का। ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान दीजिएगा। और देखिए और अर्थ की क्या कंडीशन थी? Early earth has free atom of all those element which were essential for formation of protoplasm. जब अर्थ जो पहले समय में जब अर्थ बनी, जब लाइफ नहीं था, उस टाइम अर्थ के पास वो सारे एलिमेंट थे जो प्रोटोप्लाज्म को बना सके। जो प्रोटोप्लाज्म को आपने प्रोटोप्लाज्म का कंसंट्रेशन का इसेंशियल एलिमेंट जो प्रोटोप्लाज्म बना है उसका एलिमेंट का आप लोगों ने कंसंट्रेशन देखा होगा, तो आपको बताया गया होगा ये एलिमेंट कार्बन इतना है, हाइड्रोजन इतना है प्रोटोप्लाज्म में। तो जो जो एलिमेंट प्रोटोप्लाज्म बनाने के लिए आवश्यक थे वो वो अर्थ पे प्रेजेंट थे ना। अगर अर्थ पे वो एलिमेंट प्रेजेंट नहीं होते, लाइफ की ओरिजिन कैसे होती? नहीं होती ना। लेकिन वो हमारा जो अर्ली अर्थ है उस टाइम का अर्थ था जब लाइफ नहीं था वहाँ पे, तो लाइफ को बनाने के लिए लाइफ को बनाने के लिए प्रोटोप्लाज्म चाहिए ना। आपने जोहान्स पुरकिंजो ने प्रोटोप्लाज्म में क्या बोला है? अर्ली बेसिस ऑफ लाइफ ना, फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ बोला है ना प्रोटोप्लाज्म को। तो प्रोटोप्लाज्म को बनाने के लिए जितने भी एलिमेंट चाहिए थे वो हमारे अर्थ पे प्रेजेंट थे, जैसे कि carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, ये सब एलिमेंट, इट एक्स्ट्रा, ये सब एलिमेंट हमारे हमारे अर्थ पे प्रेजेंट थे उस टाइम। ठीक है, और क्या था? Hydrogen was maximum among all of them. इन सब एलिमेंट में जो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन तो नहीं था अभी, नाइट्रोजन था, फास्फोरस था, उनमें से हाइड्रोजन का कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा था। किसका कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा? हाइड्रोजन का कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा था। ये भी प्लस पॉइंट था, हाइड्रोजन कंसंट्रेशन ज़्यादा होना। फिर क्या हुआ? Due to high temperature hydrogen reacted with oxygen to form H two O. जो ऑक्सीजन था एटमॉस्फेयर में वो O2 के फॉर्म में नहीं था, हाफ O2 के फॉर्म में था, ऐसे था ना, इस रूप में था, आपको हमने प्रीवियस लेक्चर में बताया था। तो ये जो हाइड्रोजन था वो इस O2 से रिएक्ट कर करके वाटर बनाने लगा और वाटर बनने लगा।
तो, तो एटमॉस्फेयर में कोई भी ऑक्सीजन बच नहीं रहा था कि ये ऑक्सीजन बचा है, दो ऑक्सीजन मिल के O2 बना ले, इसलिए वा, वाटर ऑक्सीजन जो है कि वाटर बन जा रहा था, तो ऑक्सीजन जो है कि एटमॉस्फेयर में नहीं प्रेजेंट था, इसलिए एटमॉस्फेयर को रिड्यूसिंग टाइप बोला जा रहा था। एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन क्यों नहीं प्रेजेंट था? क्योंकि जो भी ऑक्सीजन बनता था वो एच टू ओ से रिएक्ट करके क्या बन ले, बना ले रहा था, एच टू ओ, जल बना ले रहा था। और ये जल टेम्परेचर इतना हाई था कि ये जल तुरंत वेपर के फॉर्म में, वाष्प के फॉर्म में चेंज हो जा रहा था। किसके फॉर्म में चेंज हो रहा था? वेपर के फॉर्म में चेंज हो जा रहा था। तो आप कंडीशन देख रहे हैं अर्थ की क्या सिचुएशन थी, बहुत ही हाई टेम्परेचर था, चारों तरफ ज्वालामुखी का विस्फोट था, और जो जो भी एलिमेंट प्रोटोप्लाज्म बनाने के लिए चाहिए थे वो अर्ली अर्थ पे थे, और जो ऑक्सीजन था वो हाइड्रोजन से रिएक्ट करके के वाटर बना रहा था। ठीक है, इतना आपने देख लिया। और हाइड्रोजन जो है कि जो और हाइड्रोजन थे वो नाइट्रोजन से रिएक्ट कर करके अमोनिया बना रहे थे। क्या बना रहे थे? अमोनिया। और जो रिमेनिंग हाइड्रोजन बचते थे वो ऑक्सीजन से रिएक्ट कर करके अमोनिया बना रहे थे। और हाइड्रोजन क्या थे? Hydrogen react with carbon to form C H four. तो आपने देखा एटमॉस्फेयर में एन एच थ्री भी प्रेजेंट हो गया है, सी एच फोर भी प्रेजेंट हो गया है और एच टू ओ भी प्रेजेंट हो गया है। तो इतने सारे इनऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, ये तो इनऑर्गेनिक है ना, ये ऑर्गेनिक है। इनऑर्गेनिक केमिकल सबसे पहले जो बना है आप बताएंगे वो अमोनिया बना है। अगर वाटर पूछे तो वाटर लगाएंगे, अगर अमोनिया ऑप्शन में दिए अमोनिया। आप पहले ऑर्गेनिक एलिमेंट जो कंपाउंड, ऑर्गेनिक कंपाउंड है ना, पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड जो बना वो है अमोनिया, ये मीथेन। और जो फर्स्ट इनऑर्गेनिक कंपाउंड जो अर्थ पे बना वो क्या है, एन एच थ्री। ये क्वेश्चन पूछे first inorganic compound which are made on earth, तो आप देंगे एन एच थ्री। अगर एच टू हो तो एच टू ओ भी ऑप्शन में लगा सकते हैं। और पूछे first organic compound which made on early earth, क्या लगाएंगे आप, सी एच फोर। ठीक बच्चा, तो ये हो गया, आपने देख लिया। ये ये सिचुएशन साइंटिस्ट ने बताया है, इसको साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंटली भी प्रूव किया है। आगे देखिए क्या हुआ, as the earth cool down the water vapour falls as rain to fill all the depression and form primitive ocean. देखिए जो बादल एक दूसरे से टकराएंगे तो बारिश होगा ना, तो अर्ली अर्थ पे जैसे जैसे टेम्परेचर बहुत हाई था तो जितना भी बारिश हो रहा था तुरंत वो वाटर वेपर के फॉर्म में चेंज हो जा रहा था। तो कई करोड़ साल वर्ष मिलियंस ईयर्स तक बारिश होते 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 पृथ्वी जब ठंडा हुई धीरे धीरे, तो जो बारिश, बारिश हो रही थी ना, टेम्परेचर डाउन होगा तो बारिश होगा ना, तो बारिश हो रही थी, पृथ्वी पर आते ही इतना ज़्यादा टेम्परेचर था कि वो बारिश तुरंत वाइपर में चेंज हो रही थी। धीरे धीरे बारिश होते होते जब बहुत बारिश हुई, बहुत बारिश हुई तो अर्थ पे जितने भी गड्ढे थे पानी से भर गए और ये क्या बना? समुद्र बना। साइंटिस्ट का यह मानना है कि लाखों करोड़ों वर्ष तक बारिश होते होते जब पृथ्वी कूल डाउन हो गई, बारिश होती रही, बारिश होती रही, तो जितने सारे गड्ढे थे पृथ्वी पर वो ओशियन में कन्वर्ट हो गए। तो ओशियन क्या है? वो डिप्रेशन थे अर्थ पे पहले, ठीक है। तो ओशियन कैसे बने आपको समझ में आया? लाख करोड़ साल बारिश होते होते बारिश कहाँ बह के गए, पानी सब कहाँ बह के गए? जो गड्ढे पृथ्वी पे थे वो बारिश से फिल हो गए ना, तो वो क्या बना लिए? ओशियन, समुद्र बन गया। During this molecule continue to react with each other and form various simple and complex organic compound. इस समय जब बारिश हो रही थी, ओशियन बन रहा था, ओशियन में डिफरेंट मॉलिक्यूल एक दूसरे से रिएक्ट कर रहे थे, रिएक्ट कर करके सिंपल और कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को बना रहे थे, ठीक है, सिंपल और कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड बन रहे थे, ठीक है। Now H two of ocean become rich mixture of macromolecule जैसे कि protein, polysaccharide, fat, nucleic acid acid form the main component of protoplasm. Ocean में ये सब एलिमेंट एक दूसरे से रिएक्ट करते करते कार्बोहाइड्रेट बन गया, पॉलीसेकेराइड बन गया, प्रोटीन बन गया, फैट बन गया, न्यूक्लिक एसिड बन गया। ये सब एलिमेंट तो चाहिए ना बॉडी को बनाने के लिए, प्रोटोप्लाज्म बनाने के लिए। तो इन सब एलिमेंट से जो एल, इन सब एलिमेंट जो कि ये सब जो बायोमॉलिक्यूल है ना, मॉलिक्यूल है, ये सबको प्रोटोप्लाज्म बनाने के लिए जरूरी है। तो ये सब अर्थ में, सॉरी ओशियन में प्रेजेंट हो गए। एलिमेंट एक दूसरे से रिएक्ट कर करके इन सबको बना दिए, तो यही ना जरूरी है प्रोटोप्लाज्म बनाने के लिए। अब आगे देखिए, आपको ये मैं हम डायग्राम के माध्यम से सारे सिचुएशन बताए हैं, ठीक। देखिए 4.5 बिलियन ईयर एगो जब अर्थ की ओरिजिन हुई तब डिफरेंट सारे एलिमेंट देखिए, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, chlorine, fluorine, helium, argon, ETC, ये सारे एलिमेंट एटम वो अर्थ पे प्रेजेंट थे। अब क्या हुआ, ये सारे एलिमेंट बहुत काफ़ी लंबे टाइम बाद मॉलिक्यूलर स्टेज में कन्वर्ट हुए। फिर वाटर वेपर का निर्माण हुआ, फिर धीरे धीरे अमोनिया का निर्माण हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड बना, हाइड्रोजन गैस बनी, नाइट्रोजन गैस बना और मीथेन बना। ये एक दूसरे से रिएक्ट कर करके ये सब बनाए। फिर आगे क्या हुआ, ये एक दूसरे से रिएक्ट करके ओशियन में different simple organic compound stage बने, जैसे एल्डिहाइड बना, कीटोन बना, एल्कोहल बना, एमिनो एसिड बना, ग्लिसरॉल बना, फैटी एसिड बना, प्यूरिन्स बना, पिरिमिडिन्स बना। फिर फर्दर ये रिएक्ट करके जो सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड थे वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड स्टेज में कन्वर्ट हुई, जैसे कि प्रोटीन बना, पॉलीसेकेराइड बना, फैट बना, न्यूक्लिक एसिड बना, न्यूक्लियोटाइड बना। यही सब एलिमेंट चाहिए ना प्रोटोप्लाज्म बनाने के लिए, ठीक है। ये सब रिएक्शन ओशियन में हो रहे हैं। यही है schematic representation of chemical evolution. अब केमिकल evolution हो गया, ना। केमिकल evolution हो गया, प्रोटोप्लाज्म को बनाने के लिए सारे एलिमेंट बन गए हैं। अब देखिए evidence in favour of chemical evolution. Chemical evolution के का-, क्या एविडेंस है, इसको प्रूव करके साइंटिस्टों ने इसको प्रूव करके बिता-, दिखाया था। उस एक्सपेरिमेंट का नाम है Harold Urey and Stanley Miller experiment. Harold Urey and Stanley Miller ने इस एक्सपेरिमेंट को भली भांति करके प्रूव किया है कि अर्ली अर्थ का कंडीशन ऐसा ऐसा था, ऐसे ऐसे अर्थ पे लाइफ की ओरिजिन हुई है। तो इनके एक्सपेरिमेंट को आप लोग देखिए। हमने आपको अर्ली अर्थ का कंडीशन क्या बताया, बताया था। अर्ली अर्थ कंडीशन में हमने बताया कि वहाँ पे अर्थ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा था, लगभग 5000 से 6000 डिग्री सेल्सियस था। चारों तरफ बिजली कड़क रही थी, बादल एक दूसरे से टकरा रहे थे, तो वो क्या हुआ, स्पार्किंग हो रही थी उनके बीच ना, जैसे होता है ना बादल एक दूसरे से चमकते तो बिजली चमकती है ना, ठीक है, वो हो रहा था। और वहाँ पे ऑक्सीजन नहीं था एनवायरनमेंट में, और वाटर वेपर था, ये सब था ना कंडीशन। वही condition same Urey and Stanley Urey और मिलर नामक साइंटिस्ट ने लेबोरेटरी में क्रिएट किया। इन्होंने क्या, क्या किया देखिए, यही इनका ये इनका यही एक्सपेरिमेंट था और इनके एक्सपेरिमेंट का नाम था साइमुलेशन एक्सपेरिमेंट। इस एक्सपेरिमेंट को इन्होंने 18 दिनों में कंप्लीट किया था और जो ऑपरेटस यूज किया उसको बोला जाता है स्पार्क डिस्चार्ज ऑपरेटस। क्या बोला जाता है? स्पार्क डिस्चार्ज ऑपरेटस। तो देखिए इन्होंने, ये है इनका स्पार्क डिस्चार्ज ऑपरेटस, ठीक है बच्चा, ये है स्पार्क डिस्चार्ज ऑपरेटस। और इसमें जैसे बिजली चमक रही थी, एक दूसरे से बादल टकरा रहा है तो बिजली कंबन उठेगा नहीं बिजली, तो स्पार्क डिस्चार्ज के लिए इन्होंने टंगस्टन का इलेक्ट्रोड लगाया। ये सारा जो अर्थ का अर्ली अर्थ कंडीशन था इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट में सेट करने की कोशिश किया, ठीक है। और इसका टेम्परेचर लगभग इन्होंने 800 डिग्री सेल्सियस रखा, ठीक है। और यहाँ से वैक्यूम पंप था, जो भी एयर था वो बाहर निकाल रहे थे यहाँ से वो ना। और देखिए यहाँ पे ये बॉइलिंग वाटर था, बॉइलिंग वाटर वाटर था तो वो जाके वेपर में कन्वर्ट हो रहा था ना। ये यूट्यूब था और डिफरेंट सारे गैसेस जो हैं यहाँ पे एक दूसरे से रिएक्ट कर रही थी। ये बॉइलिंग वाटर में डिफरेंट सारे गैसेस एक दूसरे से रिएक्ट करें, यहाँ बॉइलिंग वाटर यहाँ आके स्पार्क डिस्चार्ज ऑपरेटर्स में एक दूसरे से रिएक्ट करेंगे। यहाँ पे जब वाटर वेपर के रूप में गर्म होगा तो धीरे धीरे आके यहीं आएगा ना, यहाँ पे ये कूल डाउन होगा, यहाँ से यहाँ कंडेंसर लगा है, यहाँ से कूल डाउन होगा ना। तो यहाँ से पानी जो आया तो इन्होंने ये यूट्यूब के माध्यम से ये बाहर निकाले तो देखा कि इसमें देखा इन्होंने डिफरेंट सारे मॉलिक्यूल वगैरह बन गए हैं, जैसे कि एलानिन बना, एस्पार्टिक एसिड बना, ग्लाइसिन बना, यूरिया बना, लैक्टिक एसिड बना और एसिटिक एसिड बना, ठीक है। तो ये और इन्होंने जो मिक्सचर ऑफ गैसेस को यूज किया था उसको यूज किया था इन्होंने C H four, N H three and hydrogen two is to one is to two is to two is to one is to two के रेशियो में इन्होंने यूज किया। ये रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना है। आपको याद करने का सिंपल सा ट्रिक बता दे रहे हैं कि C H four, N H three और एच टू, इसमें जो ऑड नंबर है, विषम संख्या है, उसको आप लोग एक रेशियो मानेंगे, जो सम संख्या है उसका रेशियो दो मानेंगे। ये याद करने की ट्रिक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछता है कि स्टैनले मिलर ने, यूरे एंड मिलर ने जो साइमुलेशन एक्सपेरिमेंट किया था या स्पार्क डिस्चार्ज ऑपरेटर्स में जो एक्सपेरिमेंट किया था, उन्होंने कार्ब, अमोनिया, मीथेन और हाइड्रोजन का क्या रेशियो लिया था। ठीक है, ये तीनों गैस इन्होंने लिया था और इनका रेशियो था two is to one is to two. ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये देखिए, ये आपका गूगल से हमने लिया है इस फिगर को। देखिए इसको और छोटा कर देना है, आपको दिखा रहे हैं। देखिए ये स्पार्क डिस्चार्ज ऑपरेटर लिया है इन्होंने, टंगस्टन का इलेक्ट्रोड लेके यहाँ पे स्पार्किंग करवा रहा है, करवा रहे हैं और डिफरेंट गैसेस का मिक्सर लिए हैं। यहाँ से वाटर को वो बॉईल कर रहे हैं, वाटर बॉईल करके ये ऊपर वैक्यूम पंप लगाए हैं ताकि यहाँ पे ऑक्सीजन वगैरह ना जाए। और ये पानी यहाँ पे ठंडा, जब वाइपर के रूप में पानी उठ के यहाँ आ रहा है ना, तो और यहाँ से इन्हों ये कोल्ड वाटर दे रहे हैं। कोल्ड वाटर देंगे तो ये गैसेस कूल डाउन हो गए, ठंडा होंगी, क्योंकि कुछ टाइम बारिश होने के बाद अर्थ का टेम्परेचर डाउन हुआ था, वो ऐसा कंडीशन वो दे रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, उसके बाद इन्होंने, अ, जो ये यहाँ पे कोल्ड यहाँ पे जो आ रहा है केम-, केमिकल, <coughs> ठीक, उसमें इन्होंने टेस्ट ये आ रहा है ना, यहाँ पे फिर आ रहा है, यहाँ से ये निकाल के वो टेस्ट किए, उसमें देखें डिफरेंट साइड मतलब एमिनो एसिड वगैरह, ग्लिसरॉल, फैटी एसिड, ये सब केमिकल बन गए थे, जो हमने आपको ऊपर बताया है कि ये सब ऑर्गेनिक कंपाउंड ये बन चुके थे। अब तो प्रोटोप्लाज्म बनने के लिए जो सारे एलिमेंट जरूरी थी वो तो बन गए हैं ना, अब तो लाइफ की ओरिजिन होनी चाहिए। तो आगे का डेवलपमेंट हम लोगों को देखने के लिए क्या आया, केमिकल evolution. थोड़ा सा इनके एक्सपेरिमेंट के बारे में आप लोग पढ़ लीजिए। देखिए, in 1953 S L Miller and American scientist created similar condition at laboratory, laboratory scale which are thought to be an primitive earth. Stanley Miller और यूरे ने सेम सेम इन्वायरमेंट को क्रिएट किया जैसा कि अर्ली अर्थ पे था ना, और उसी टाइम कुछ अमेरिका के साइंटिस्ट भी सेम वैसे ही एक्सपेरिमेंट करके दिखाएँ। ठीक है, और इन्होंने क्या कैसे किया देखिए, ही टुक मीथेन, अमोनिया hydrogen in ratio of two is to one is to two and water vapour in large flask. और जो बड़ा सा फ्लास्क दिखा उसमें इन्होंने वाटर वेपर लिया। He created electric discharge by using two tungsten electrode as source of energy. Source of energy के लिए इन्होंने टंगस्टन इलेक्ट्रोड का प्रयोग किया। He observed the formation of simple amino acid like glycine, alanine, aspartic acid. काफी जब 18 दिनों तक इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया तो देखा डिफरेंट सारे एमिनो एसिड का यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया। अब एमिनो एसिड बन के तो प्रोटीन बनेगी ही ना। In similar experiment other scientist observe the formation of sugar, nitrogen bases and pigment and fat. ये, ये सारा कंडीशन क्रिएट करके डिफरेंट सारे साइंटिस्ट ने, जैसे कि इन्होंने जब एमिनो एसिड बनाया और साइंटिस्ट ने शुगर भी बना लिया, फैट भी बना लिया, नाइट्रोजनस बेसेस भी बना लिया। तो यही सब चाहिए प्रोटोप्लाज्म या फिर किसी की बॉडी को बनाने के लिए, क्या और कोई एलिमेंट चाहिए? हमारी बॉडी किसकी बनी है? Protein, carbohydrate, vitamin, mineral, fat, इन्हीं सबको बना है ना। तो ये सब हो गए। अब लाइफ की ओरिजिन तो पॉसिबल हो गई है, ठीक है। तो देखिए आगे की ओरिजिन देखिए, आगे अब हम लोग पढ़ेंगे बायोलॉजिकल evolution. हो गया ना केमिकल evolution, डिफरेंट केमिकल की उत्पत्ति हो गई। अब आगे हम लोग देखेंगे बायोलॉजिकल evolution. क्या देखेंगे बच्चा? बायोलॉजिकल evolution. इसी को बोलेंगे बायोजेनी। इस बायोजेनी वाले लेक्चर को हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है भैया। एनी प्रॉब्लम? अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो बच्चा थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।